अगर आप हिमाचल से हैं आपको आजकल अलग-अकाडमी के फोन आ रहे होंगे सुभे किसी कहाता होगा, शाम को किसी कहाता होगा अलग-अलग स्कूल्स के अंदर आप हैं तो आपने देखे होगे कि अलग अलग मार्केटिंग वाले आ रहे होंगे आपके स्कूल्स के अजर और आपको यह कहरे होगे कि हमारी जी नहीं फीड़बेक फार्म भर दो क्यों भरती जी? क्योंकि हम आपको ना आके या भी पांच मिनट या दस मिनट की नो मोटिवेशन देगे गए हैं इसलिए आपने हमें अपने डेटर देतो लेकिन साफधान हो जागी अगर आप इन सारे की सारे प्राक्टिस के अंदर इंवाल्ड हैं मैं आपको यहां पर यह बता दूँ अगर आप नीट या जेई दोहजार तेस के आस्परेंट है ना तो ये वीडियो को कंप्लीट सुनना चाहिए नहीं तो ऐसे ही लोग आपको ठग करना कुछ भी आपसे करा ले जाएंगे क्या बोलेंगे आपको हम आपको देंगे जी बहुत ज़ाद experience faculties हम आपको देंगे study material हम आपको देंगे assignments हम आपको देंगे यह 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 बाजार में वादे बहुत सारे किये जाते हैं लेकिन निभाये बहुत कम जाते हैं लुभाया जाएगा आपको कि free of cost crash course ले ले जीए आप हमसे यह ले ले जीए हम आपको यह देंगे अंत तक यह चीड़ जाएगी कि आप हमसे रिजिस्ट्रेशन करा लाओ सिर्फ दो यह तीन अजार रुपे में कहीं आपने करा ली होगी और से फोन आजाएगा अच्छा आपने वहाँ इतने में कराई है कोई बात नहीं मैं आपको इतने इससे कम में करके दे देता हूँ अब वहाँ मत जाओ क्यों है ऐसा ऐसा इसलिए है और अपनी तारीफ उन लोगों को करनी पड़ती है जिनके content के अंदर quality नहीं होती है जिसका नाम चलता है जिसका सिक्का चलता है उसको इस चीज़ की जरुरत ही नहीं पड़ती है लेकिन as a student आपको यह सोचने की सबसे जरुरत है कि क्या आपको इन सब लोगों की जरुत है जो आपको दिन के आपके और आपके parents को दिन के 10 phone आते हैं academy से और जहां पर यह दर्शाया जाता है कि हम ही आपके सगे हैं जी आपके माँ बाप आपके रिष्टेदार आपके दोस्तों में कोई सगे हैं तो जी हम academy वाले आपके सगे हैं तो आपको यहाँ पर यह सोचना है कि आपको अपने जो पैसा है आपको किस तरह से उसको invest करना है जिससे आपकी जो selection है वो वहाँ पर हूपाए तो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ एक ऐसे batch के बारे में जहाँ पर अभी अगर आपको लगर बने मैं कहीं बाहर से और मैं आपके उपर कुछ बातने थोप रहा हूँ मैं मेरा विशाल है मैं हमिर्पु हिमाचुल पर देश से हूँ लेकिन मैं यह चाहता हूँ क बहुत minimum selections होती है अगर किसी के एक-दो आजाते हैं तो वो बड़ी-बड़ी photos को चापते हैं और आजकल तो यह तक शुरू हो गया अंदर की बात बता रहा हूँ आपको academies के अलग-अलग academies बाले posters तक फाड रहे हैं तो सोची कि जिन लोगों के ethics ही strong नहीं है वो आपको क्या आपकी life केंदर successful बनाएंगे अब मैं आपको साथ इसने valid points यहाँ पर क्यूं कह रहा हूँ मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आपका जो पैसा ना आपकी जो parents का पैसा वो सबसे जादा valuable है और उसको आपको बचाना है और आपको quality के उपर इस समय इसकी spending है वो आपको करनी है किसी भी दोगले आदमी के उपर आपको भरोसा नहीं करना है आपको देखना है quality क्या मुझे मिल रही है या नहीं मिल रही है हर कोई कहेगा कि हम आपको quality वाली teachers देंगे ये वाला material देंगे ये करेंगे वो करेंगे लेकिन अंत में ऐसा कुछ भी नहीं होगा आप सबसे समझदार है आप वो बच्चे है जो आपके उपर ये चीज़ें छोड़ रहा हूं उसी के साथ में ध्यान रखिए ऐसे दोगले लोगों से बच के रही है थैंक यू